Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं Alert Zone की। एक स्टॉक के माध्यम से समझेंगे और आप भी इसको समझने की कोशिश करना। सावधानी के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट जोन होता है। यहाँ पे अगर कुछ चीज़ करनी होती है तो वो होती है इंतज़ार। ऐसे मौके पे अगर आप कभी किसी स्टॉक में एंट्री लेते हो तो आप अपने आप को मैक्सिमम टाइम फंसा हुआ महसूस करते हैं और कई बार तो अच्छी किस्मत होती है तो चलिए बच जाते हैं, लेकिन मैक्सिमम टाइम्स हाई प्रोबेबिलिटी होती है कि ट्रैप आप अपने आप को फील करोगे। तो चलिए डिटेल में समझेंगे, कुछ सीखने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे मोमेंटम, प्रोबेबिलिटी। लेकिन आज हम Alert Zone के बारे में बात कर रहे हैं तो Alert Zone को भी समझने की कोशिश करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। देखिए प्राइस एक्शन की सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे कब साइकिल स्टार्ट हो रही है तो बहुत इंपॉर्टेंट एंट्री का मौका मिलता है, उसके बारे में हम बार बार जिक्र करते हैं। हाई प्रोबेबिलिटी ब्रेकआउट्स के बारे में बार बार डिटेल में जिक्र करते हैं, लेकिन इस स्टॉक के माध्यम से आप काफ़ी और चीज़ें सीखने समझने की कोशिश करेंगे। अगर आपको अभी तक टू पॉइंट सिस्टम समझ में नहीं आया, इसको देखिए, समझिए, एम सिक्सटी करेक्शन देखिए, ये एंट्री की अपॉर्चुनिटीज आपके लिए आती है। तो चलिए एग्जिट के बारे में भी बात करते हैं डिटेल में। और ये प्राइस एक्शन की सीरीज है, आप इसको देखिए, समझिए। आज का एग्जाम्पल जो हमारे सामने है वो है Tata Motors का। Tata Motors मार्केट कैपिटलाइजेशन हो चुका है three lakh sixty two thousand crore. लेकिन अब इस स्टॉक को देखते हैं और पिछले कुछ टाइम में तबाही जरूर मचाई है स्टॉक ने, रेवेन्यू के टर्म्स में, प्रॉफिटेबिलिटी के टर्म्स में बहुत ही बेहतरीन। लेकिन अब जरा Tata Motors को आप खुद देखना और रिलेट करना। अब Tata Motors का मैंने आपके सामने मंथली चार्ट रखा है, मंथली चार्ट रखा है। उससे पहले अगर मैं Tata Motors की बात करूं तो ये इंपॉर्टेंट लेवल्स हमारे लिए थे जहां पे कंसोलिडेशन हुआ, ब्रेकआउट के बाद पुल बैक काइंड ऑफ देखने को मिला और उसके बाद एक बढ़िया रैली आपको देखने को मिली। लेकिन अब अगर Tata Motors को आप देखो तो सिचुएशन देखिए, Tata Motors को देखो तो काफी मतलब ये जो एरिया है, ये जो जोन है वो काफी डेंजरस मैं कहूंगा। अगर आप किसी स्टॉक में मंथली के इन लेवल्स पे एंट्री ले रहे हो, देखिए ना क्लियरली, ये देखिए एटीज के भी ऊपर, तो ये अब एक रिस्क, इसको ये नहीं बिल्कुल हाई रिस्क जोन में एंट्री लेना कहेंगे। यहाँ पे जनरली लोग धीरे धीरे प्रॉफिट बुक करने की सोचेंगे, लेकिन ये high risk zone fresh entry के लिए देखने को मिलता है। अब आपको कहोगे यार ये हाई रिस्क जोन है तो Tata Motors का एंट्री का बढ़िया जोन क्या होता? देखिए इवन अगर आप एंटर कर रहे हो या मैं एंटर कर रहा हूँ इस लेवल पे, देखिए जहां पे ऑल टाइम हाई ब्रेकआउट के बाद पुल बैक है, तब भी सेफ है क्योंकि लो रिस्क का है। इस करेक्शन के खत्म होते टाइम यहाँ पे एंट्री कर रहा हूँ फोर फोर्टीज के लेवल पे, तब भी आपको पता है क्या रिस्क है, है कि नहीं। यहाँ पे एंट्री कर रहा हूँ तब भी आपको पता है। इवन अगर मैं कहूँ कि आपको इन लेवल्स पे भी मौका मिले तो आपने कहा होगा यार इसको भी समझेंगे डिटेल में, बात करेंगे छोटे टाइम फ्रेम पे जाके। हमने मंथली के बारे में बात कर दी कि आरएसआई कहाँ पे जा चुका है, और अगर हम बात करें यहाँ पे सबसे पहला एंट्री का मौका, फिर एक बड़ी करेक्शन आती है, फिर से एंट्री का मौका मिलता है। अब जरा देखिए और थोड़ा सा मार्केट में अभी इलेक्शंस की वजह से और अनसर्टेनिटी और बनी रह सकती है। और जैसा मैंने आपको कहा, इस स्टॉक का वीकली चार्ट को आप देखिए, बेहतरीन है कि नहीं है। अब वीकली चार्ट में अब जैसे क्या होता है कि इस तरीके से एंट्री लेके और आसमानों पर, जैसे अभी आरएसआई पिछले वीक में बहुत टॉप पे गया था, कहाँ पे 91 के आरएसआई पे, तो जिसने अपने आप को यहाँ पे एंट्री ली होगा 1000 के लेवल पे, तो वो कह रहा होगा यार 1050 के लेवल पे देखिए आरएसआई कहाँ था। अब आरएसआई ठंडा होता है, जो रिन्यू प्राइस में एक बड़ा करेक्शन देखने को मिले, देखिए हॉल्ट देखने को मिलता है, देखिए हॉल्ट आरएसआई ठंडा। अब थोड़ा सा उम्मीद करेंगे इस हॉल्ट का ये थोड़ा नीचे आए, बिल्कुल मोमेंटम जरूर है, लेकिन ऐसे एरियाज में एंट्री बहुत ही सावधानी से लेनी होती है। अगर लेनी होती है तो छोटे टाइम फ्रेम पे जाके आपको साइकिल स्टार्ट होती हुई दिखती है। जैसे कि अगर मान लो अपने यहाँ पे एंट्री ली तो छोटे टाइम फ्रेम पे आपको साइकिल स्टार्ट देखने को मिलेगी, बट फिलहाल हम बड़े टाइम फ्रेम पे देखते हैं तो थोड़ा सा सिचुएशन को देखते हैं कैसा बन रहा है। बार बार ये जोन रिजेक्शन का काम कर रहा है। कौन सा जोन रिजेक्शन का काम कर रहा है ये देखिए, वन टू थ्री, और इसको अगर देखेंगे तो बढ़िया प्रॉफिट बुकिंग इस जोन पे देखने को मिल रही है। तो अब जरा देखते हैं यहाँ पे इस जोन में देखिए धीरे धीरे धीरे, और इस जोन में एक डाइवर्जेंस को देखते हैं। ये छोटी छोटी चीजें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप रिलेट कर पाओ। हम अक्सर डाइवर्जेंस के बारे में बात करते हैं कि ये हायर हाई बना रहा है और यहाँ पे ये आपको देखने को मिल रहा है कि क्या बन रहा है, ऑलमोस्ट इक्वल हाइज या फिर लोअर हाइज, इस तरीके से ये डाइवर्जेंस। उसके बाद यहाँ देखोगे अब आप, ये आपको ऑलमोस्ट देखिए क्या मिल रहे हैं, इक्वल हाइज। तो यहाँ पे आप देखिए क्लियरली डाइवर्जेंस आपको देखने को मिल रहा है। तो ये चीज तो हमने देखी यहाँ पे। और अब इसकी टेंडेंसी प्राइस की होती है कि धीरे थोड़ा नीचे आए, अपने ट्वेंटी फिफ्टी के लेवल तक आए या फिर और टू हंड्रेड के आसपास तक आने की कोशिश करे। और जिस तरीके से इलेक्शन की अनसर्टेनिटी है, Tata Motors मैं कहूँगा थोड़ा अट्रैक्टिव रहेगा जब ये एक बढ़िया करेक्शन यहाँ पे देखने को मिलेगी। और अब आपके मन में क्वेश्चन होगा यार Tata Motors को अगर थोड़ा पहले पता लगता कि बढ़िया अपॉर्चुनिटीज़ की तलाश के पता लगता तो कहाँ कहाँ पे। अब जरा देखिए यहाँ पे एक बहुत ही बेहतरीन रिजेक्शन कैंडल मिली थी, ये है दिसंबर 2020, और जैसी ऐसी कैंडल मिलती है ना, इसके हाई पे एंट्री लेके इसका बॉटम पॉइंट आपका स्टॉप लॉस हो जाता है। ये देखिए ये एंट्री, ये देख सकते हो दूसरी एंट्री यहाँ पे। अब आपके मन में क्वेश्चन होगा ये ऐसे अपॉर्चुनिटीज की तलाश, और दूसरा एक बढ़िया करेक्शन रिजॉल्व हुई थी, ये लेवल देखिए, ये I think आपके सामने हम बार बार इसके बारे में जिक्र कर भी रहे थे इस लेवल का कि कब ये पार हो, एक तो ये लेवल या फिर या कहीं पे भी आपने एंट्री लिया with stop loss of this point. अब जरा देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, अभी ये फरवरी का टाइम था, फेब पंद्रह के आसपास एक साइकिल स्टार्ट हो रही थी बुलिश इस Tata Motors के स्टॉक में। फिर आपके सामने हमने मई में फिर सीरीज स्टार्ट करी थी कि भाई ये जो लेवल है ब्रेकआउट होकर कंसोलिडेट कर रहा है, ये है मई दो की, मई टू। अब हम जरा Tata Motors पर बैक जाते हैं, मई टू का प्राइसिंग देखते हैं। ये देखिए अप्रैल मई, यही तो है ना, बिल्कुल 471 के आसपास। फेब की अगर प्राइसिंग देखते हैं तो दिसंबर जनवरी फेब, ये लेवल देखिए 450, ऑलमोस्ट 470 करेक्शन जरूर कंसोलिडेशन था और उसका रिजल्ट आप देखिए। अगर मैं इसको छोड़ दूँ, यहाँ पे इस पीक लेवल से भी कहूँ तो देखिए ऑलमोस्ट डबल है ये स्टॉक हुआ। तो दीज एरिया, अब इसको अगर आप देखोगे तो छोटे टाइम फ्रेम पर कहीं ना कहीं आपको, जैसे मैंने आपको कहा कि early in the stages cycle देखिए, और फेब में जब साइकिल स्टार्ट हुई तो इतने यहाँ पे थे हम, थोड़ा सा बियरिश टर्न हुआ, वापस आया, ये देखिए स्टॉप लॉस हमारा। तो ये छोटी छोटी चीजें जरूर है, लेकिन अभी Alert अगर आप यहाँ पे एंट्री लेते हो तो मैं आपको कहूँगा एक हाई रिस्क जोन पे एंट्री लेना, जो कि एक हाई प्रोबेबिलिटी होती है, एक मैं कहूँगा सक्सेस की प्रोबेबिलिटी कम, फेलियर की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा जब आप पीक्स पे एंट्री लेते हो। तो पीक्स पे हमेशा सावधान। ये देखिए अब आप जो हम बात कर रहे थे ना दिसंबर 2020 की, तो दिसंबर 2020 को आप देख सकते हो प्राइस क्या है 175 Tata Motors का। आज कहाँ Tata Motors? आसमानों पे। वीकली चार्ट देखते हैं, फिर से रिलेट करना आप इसी पार्ट को देखिए। तो ये छोटी छोटी चीज़ें जरूर होती है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए जब प्राइस एक्शन को हम देखते हैं, समझते हैं, सीखते हैं, तो हमें बहुत कुछ देखने को मिलता है। अब ये कैंडल बनी थी, इस कैंडल के बनते ही हमें एक अपॉर्चुनिटी दिख रही थी 175 पे with a stop loss of this, मतलब मात्र 20-30 पॉइंट का जो है लॉस तैयार था। अगर प्लान फेल हो गया और लेकिन प्लान अगर आगे गया तो देखिए, तो Stock Market में हमेशा रिस्क बना हुआ है, हमेशा 100% रिस्क बना हुआ है। आपको बस उसको कैलकुलेट करना है कि ये आपके फेवर में है या नहीं है। अब आप इसी को देख लीजिए, रिस्क हमेशा बना हुआ है आपके सामने। अगर ये वीडियो आपने नहीं देखा तो मैं कहूंगा डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या ऊपर आई बटन पर जाके आप इस वीडियो को देखिए, क्योंकि आप इस वीडियो के माध्यम से कुछ ना कुछ सीखोगे ही। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे, आपने कहा भाई 175, 180 पे मैं एंट्री ले रहा हूँ तो 150 का मेरा स्टॉप लॉस है, मेरा 30 पॉइंट का रिस्क यहाँ पे मुझे दिख रहा है। और अगर मैं 1000 शेयर खरीदता हूँ तो 30,000 का लॉस है। अगर मैं 500 शेयर खरीदता हूँ तो कितना कितना है, देखिए, देख रहे हो ना, 500 शेयर खरीदता तो 15,000 का लॉस है। तो मैं अगर खाली कितना दो सौ शेयर के साथ भी जाता हूँ या 250 शेयर के साथ भी जाता हूँ तो मेरा लॉस और कम हो जाएगा। तो लॉस के बारे में जरूर सोचना, समझना, फिर आगे बढ़ना। तो Tata Motors का उम्मीद करता हूँ ये डिटेल्स, ये लर्निंग आपको समझ में आई होगी। और रिस्क के बारे में हम क्यों बात कर रहे हैं, क्योंकि अब जो जोन है, अब जो जोन है जिस तरीके की सिचुएशन बना रहा है वो थोड़ा सा डेंजरस आपको देखने को मिल रहा होगा। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होता है, जब ये लेग, ये लेग जब नीचे जाते हैं, यहाँ पे इनसे नीचे की क्लोजिंग होती है, तो प्राइस की टेंडेंसी होती है कि 200 SMA के पास तक जाने का ट्राई करें। तो फिलहाल हम हैं 1000 के आसपास, ये कहाँ पे है? तो ये और इलेक्शन में अगर कुछ यहाँ पे चीज़ें ऊपर नीचे होती हैं, कुछ वोलेटिलिटी और देखने को मिलती है, तो इस तरीके से सिचुएशंस आपको देखने को मिलेगी। अब यही नहीं, इस टाइम पे ढेर सारे स्टॉक्स ने पहले प्राइस साइकिल स्टार्ट कर रहे थे, उनमें बढ़िया बढ़िया रैलीज देखने को मिली। जब लास्ट ईयर फरवरी मार्च अप्रैल के टाइम पे बहुत सारे स्टॉक्स ने वो साइकिल स्टार्ट करी थी, लेकिन वो स्टॉक्स अभी आसमानों पे पहुंचे हैं, तो वहां पे प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल सकती है। और फिलहाल मैं वाइंड अप करता हूँ वीडियो को और उम्मीद करता हूँ आपको समझ में जरूर आया होगा ये सावधानी, ये Alert जो उनके बारे में हमने जिक्र किया। और वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस सेक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। And thank you, thank you for watching the video.